तो हेलो दोस्तों, I hope आप सब अच्छे होंगे और ट्रेड की जर्नी आपकी बहुत बेहतरीन चलती होगी। तो जैसे मैं पिछले वीडियो में आप लोग को बताया था ट्रेंड आइडेंटिफाई करके उसके बाद ट्रेड लेना चाहिए, तो उसमें मैं आपको आज सिखाऊंगा कि ट्रेंड कैसे पता किया जाता है। आपको मैं ट्रेड कब और कैसे लेना चाहिए वो तो समझा दिया था, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ट्रेंड कैसे आइडेंटिफाई करके हमें जो भी ट्रेंड मिलता है उस ट्रेंड में कैसे ट्रेड लिया जाएगा। तो पहले ट्रेंड कैसे आइडेंटिफाई करें वो सीखेंगे आज, ठीक है। तो शुरू करता हूं मैं, पहले एक मिनट मोबाइल को साइलेंट डाल देता हूँ, फोन आ रहा था अभी। तो यहाँ पर शुरू करते हैं। आपको तीन इंडिकेटर लगाना है ट्रेंड आइडेंटिफाई करने के लिए। तो यहाँ पर एकदम इजी है, ज्यादा कुछ है नहीं। यहाँ पे ईएमए डालना है, ईएमए, ठीक है। यहाँ पे मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल करके आ जाएगा, एक दो तीन, तीन बार क्लिक कर दिए यहाँ पर, तीन बार यहाँ पर ईएमए लग जाएगा। बेसिक सेटिंग है, आप देख लेना अच्छे से एक बार। आ, मैं फटाफट समझा देता हूँ। यहाँ पर जो पहला आएगा वो टेन ईएमए आएगा और स्टाइल में जाके यहाँ पे हमें सेकंड पे करके थोड़ा सा बोल्ड कर देना है इसे, ओके। और फिर ये हमारा एक लग जाएगा। फिर सेकंड हमारा जो ईएमए आएगा वो ईएमए आएगा हमारा ट्वेंटी का, ठीक है। और इसमें भी स्टाइल में जाके थोड़ा सा इसे बोल्ड कर देंगे, डन। ये दो ईएमए लग गए हमारे। और जो थर्ड ईएमए आएगा वो हमारा होगा हंड्रेड ईएमए। आपको थोड़ा सा ऑफर्ड लगता होगा, लेकिन आपको अब भी सारी चीजें समझ जाएगी, थोड़ा सा ध्यान देना बस, इजीली एकदम है, बहुत इजीली समझ जाएगा। यहाँ पे हंड्रेड ईएमए करके इसको बोल्ड करते समय थोड़ा ध्यान देना कि थोड़ा थर्ड वाले पे रख के बोल्ड करना, वो ज्यादा बेटर होगा, ठीक है। ये तीन लगा दिए और ये तीनों के कलर मैंने चेंज करना भूल गया, मैं यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। फर्स्ट ब्लू रहने देते हैं, सेकंड को यहाँ पर हम कर देते हैं ब्लैक कलर, और उसके बाद ये थर्ड को कर देते हैं हम रेड कलर में। ये हो गया रेड कलर, ठीक है। ये तीन ईएमए हमने यहाँ पे लगा दिया। आपको बहुत इजीली समझ जाएगा कि हम ट्रेंड कैसे आइडेंटिफाई करें। देखो जो हंड्रेड ईएमए है, हंड्रेड ईएमए का कलर जैसे मैंने आपको बताया रेड कलर है, ठीक है। ये रेड कलर वाला जो है वो हंड्रेड ईएमए है, दिख रहा है ये, ये जो रेड कलर वाला है वो हंड्रेड ईएमए है। और यहाँ पर जो दो है वो एक टेन ईएमए और एक ट्वेंटी ईएमए। तो ये आइडेंटिफाई कैसे करेगा हमें कि बुलिश ट्रेंड में। देखो बाजार कभी भी, बाजार जब हंड्रेड ईएमए बताता हूं मैं, ये हंड्रेड ईएमए है, ये हंड्रेड ईएमए ऐसे ऐसे ऊपर के तरफ जा रहा है, इसका स्लोप जो है वो ऊपर के तरफ है ऐसे, तो समझना कि ये जो हंड्रेड ईएमए ऊपर के तरफ है और बाजार भी यहाँ पे ऊपर ट्रेवल कर रहा है, हंड्रेड ईएमए के ऊपर ट्रेवल कर रहा है। इसका मतलब होता है कि जो हमारा जो ऑल ओवर ट्रेंड है, जो हंड्रेड ईएमए है वो ऊपर की तरफ है, तो ऑल ओवर ट्रेंड जो है वो हमारा बुलिश ट्रेंड है, ठीक है। इससे क्या समझता है हंड्रेड ईएमए से, ये बुलिश ट्रेंड है। और जैसे इसका स्लोप नीचे के तरफ हो जाएगा, सपोज यहां पर जैसे जैसे हंड्रेड ईएमए का स्लोप ऐसे नीचे के तरफ हो जाएगा तो समझना ऑल ओवर जो ट्रेंड है, ऑल ओवर जो ट्रेंड है वो ट्रेंड वो ट्रेंड हमारा बेरिश ट्रेंड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर बेरिश ट्रेंड हो जाएगा, जो हंड्रेड ईएमए वाला स्लोप नीचे होगा तो वो बेरिश हो जाएगा। ये हो गया हमारा ऑल ओवर मार्केट का ट्रेंड देखने का नजरिया, ठीक है। अब उसके बाद जो मैं समझा रहा हूँ वो करंट डे, यहाँ पे दो ट्रेंड फाइंड करना है, एक तो करंट डे ट्रेंड क्या चल रहा है और उसके बाद ऑल ओवर ट्रेंड क्या चल रहा है मार्केट का। ऑल ओवर ट्रेंड जो है वो हंड्रेड ईएमए से मालूम पड़ेगा और जो करंट ट्रेड है वो हमको वो टेन ईएमए और ट्वेंटी ईएमए से मालूम पड़ेगा, ठीक है। तो आपको मैं बता देता हूँ कैसे होगा। इस आ, जैसे यहाँ पर देखोगे आप बाजार क्या किया है, ये देखो ये पूरा ऊपर की तरफ स्लोप है, तो ये ऑल ओवर ट्रेंड तो हमें मालूम पड़ गया कि ये पॉजिटिव है। और उसके बाद जब ये ट्रेंड है, देखो बाजार भी इसके ऊपर ही ट्रेवल कर रहा है, आप नोटिस करना बाजार इसके ऊपर ही ट्रेवल कर रहा है। तो जब ऊपर ट्रेवल करेगा तो ही समझना, जब हंड्रेड ईएमए के ऊपर बाजार ट्रेवल कर रहा है तो positive, all over trend positive है। जैसे नीचे आता है, अब देखो यहाँ पर आप नोटिस करो, देखो ये ऊपर है मतलब ये क्या है, पॉजिटिव ट्रेंड है, ये नीचे आया तो नेगेटिव ट्रेंड है। लेकिन जो करंट डे का होता है वो हमें पता करने के लिए टेन और ट्वेंटी ईएमए के जो दो लाइन है वो अगर हंड्रेड ईएमए के ऊपर है तो वो भी करंट डे में हमारा आज का ट्रेंड पॉजिटिव है। और जैसे ये ऊपर है और ये समझो नीचे गया तो वहां पर हमें दोनों एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्शन खड़ा कर रहे हैं, तो इसका मतलब वहां पर हमें थोड़ा सा सतर्क रहना, ट्रेड करने को थोड़ा सा अवॉइड करना। उसके बाद जैसे दोनों एक फ्लो में आ गए, जैसे हंड्रेड ईएमए भी ऊपर है, ऑल ओवर ट्रेंड ऊपर है और बाजार भी इसके ऊपर है, तो समझना कि ये हमारा ट्रेड एकदम सही होने वाला पॉजिटिव ट्रेड। लेकिन जैसे भी गड़बड़ होगा, जैसे दोनों एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्शन खड़ा कर रहे हैं, ऑल ओवर ट्रेंड ऊपर दिखा रहा है और करंट डे बाजार नीचे जा रहा है, तो थोड़ा सा सतर्क रहना वहां पर। तो I hope आपको मैं अच्छे से समझा पाऊंगा कि जैसे करंट डे करंट डे का जो ट्रेंड होता है वो हमें टेन और ट्वेंटी ईएमए से पता लग जाएगा और जो ऑल ओवर ट्रेंड है वो हमें हंड्रेड ईएमए से पता लग जाएगा। तो I hope आपको वीडियो समझ में आया हो और अच्छे से समझाने की कोशिश किया होगा। बहुत इजीली वे में समझा देता हूं मैं, तो आपको समझ तो आ ही गया होगा। और अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट में मैसेज करना, मैं हर एक एक कमेंट का मैसेज का रिप्लाई देता हूं। और जैसे मैं बोल रहा हूं मेरा वन के वन के वन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो गए, तो मैंने टेलीग्राम चैनल ओपन कर दिया। वहां पर मैं अभी मेरे जो ट्रेड्स होते हैं उसको मैं बताऊंगा कैसे करता हूं, क्या करता हूं, और होने के पहले मैं बताऊंगा कि यहाँ पे आज मैं ये ट्रेड लेने जा रहा हूं। अगर आपको समझ में आएगा तो आप करना, लेकिन रिस्क रिवॉर्ड ऑलवेज आपके हाथ में होता है, वो मेरे हाथ में नहीं है। अगर आप प्रॉफिट करोगे तो भी आपका, लॉस करोगे तो भी आपका, तो रिस्क रिवॉर्ड हमेशा मैनेज करना और खुद का भी साइकोलॉजी यूज करना कि क्या ये बंदा सही बोल रहा है क्या, और उसके बाद ही ट्रेड लेना। तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much guys.